प्लीज दो सब्सक्राइब आर चैनल एंड प्रेज द बेल आइकन हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आज हम बनाने वाले हैं लेजी पास्ता और इसे लेजी पास्ता क्यों कहते हैं यह जानने के लिए आखिर तक वीडियो देखिए तो चलिए शुरू करते हैं लेजी पास्ता बनाने के लिए हमें चाहिए पास्ता, कटा हुआ प्याज, शिम्ला मिर्च, टमाटर, पास्ता मसाला, चीज और पास्ता पीजा सॉस सबसे पहले एक कड़ाई में थुड़ा तेल डालिए जैसे ही तेल गरम हो जाए उसमें लेसून डालिए उसके बाद प्याज और मिक्स कर लीजिए अब उसमें टमाटर और कैट्सिकम डाल कर मिक्स कर लीजिए अब उसमें नमक डाल गए फिर पास्ता डाल कर अच्छे से मिक्स कर लीजिए स्टार्टिंग में हमें पास्ता को उबालना नहीं है कच्छे ही रखना है एक कप पानी डाल कर इते हुपा लिए अब यह अच्छे से पप चुके हैं उसमें एक चमच पीजा पास्ता सॉस डालना है और पास्ता मसाला और मिक्स कर लेना है और क्रीमी टेक्स्चर के लिए चीज ड़िए और मिक्स कीजिए अब इससे सर्फ करते हैं इससे लेजी पास्ता इसलिए कहते हैं क्योंकि हमने पास्ता को पहले से ही बॉil नहीं किया हमने सब कुछ एक साथ बॉil किया इसलिए यह जर्बी से बन गया जोगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए आपके फ्रेंज के साथ शेयर कीजिए चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकोन को क्लिक कीजिए